दात साफ करने के लिए टूथ ब्रश मत करो, खर्चा बचेगा, हम आजकल टूथ पेस्ट करते हैं, कॉल गेट, क्लोज अप, पेपसिडेंट, सिबाका, फॉरेंस, ये बड़े महंगे हैं, 30 रुपय का 100 ग्राम, 300 रुपय किलो, हुआ कि नहीं, गाय का घी 200 रुपय किलो, 200 रुपय किलो, गाय का घी नहीं खाते, और 300 रुपय किलो का पेस्ट रगड के दांतों पे थूखते हैं, और कहते हैं, हम बड़े स्मार्ट हैं, मैं उनसे कहता हूँ, और स्मार्ट बनो, क्या करें, मैं कहता हूँ, ये 300 रुपय किलो का पेस्ट इसको थूखते क्यों, इस साव निकाला था एक आदमी रोज जो ब्रश करता है ना सबेरे का तो एक बार के ब्रश में देड़ से 2 ग्राम टूथपेस्ट इस्तेमाल होता है अगर वो आदमी 60 साल तक अपनी जिन्दगी के 60 साल तक ब्रश करता रहे तो एक आदमी का टूथपेस्ट का खचा jemand 1,40,000 रुपए आता साट साल तक एक पेस्ट आता है सौ गराम थीस रुपए का जिंदगी में वो जितने पेस्ट इस्तेमाल करेगा एक साट साल में उसका हिसाब जोड़ा 1,40,000 के आसपास खचा क्या फालतु खचा है बंद करो ये, इसकी कोई जरूरत नहीं है, ब्रश को पेस्ट लगा के लगणने की कोई जरूरत नहीं है, फोकट का काम करो, दातुन करो दातुन, नीम की दातुन, बबूल की दातुन, पाकड की दातुन, करंज की दातुन, अमरूद की भी दातुन होती है, आम की भी दातु होती है बबूल की दातुन बारे तरे के पेड़ है उनकी दातुन करो tax free cost free side effect कुछ नहीं है expiry date कुछ नहीं मिलती है कि नहीं एक एक दातुन तोड़ लो और दातुन तोड़के साथ दिन तक चला उसको मैं तो एक दातुन साथ दिन कर लेता हूं कैसे दातुन किया चबाया आगे का हिस्सा काट दिया फिर पानी में डाल के रखा दूसरे दिन फिर कर लिया ऐसे साथ दिन चलती है एक बार क्या हुआ एक IIT का लड़का मुझे पूछता है बहुत इंटेलिजेंट होते हैं IIT वाले में भ हां मूर्ख है मैं तो साथ दिन में बदल देता हूं तू साल मरे एक ही ब्रश को रखड़ता रहते हैं बंकरो यह ब्रश और यह ब्रश की मुश्किल पता है क्या है टूदप्रश होता है ना प्लास्टिक के उसमें ब्रसल सोते हैं उनको जब हम रगड़ते हैं तो मसूड पर उसका घर्शन होता है मसूडे सब छिल जाते हैं कमजोर हो जाते हैं जिनके मसूडे कमजोर होते हैं उनके दात कमजोर हो जाते हैं जिनके दात कमजोर हैं उनकी जिन्दगी में कोई आनंद नहीं है दूसरी समस्या क्या है कभी भी आप देखना टूथ ब्रश होता है न उसमें जहां ब्रसल्स लगे रहते हैं वहां पीला पीला सफिद सफिद कच्रा जमा हो जाता है उस पे हजारों वाइरस आकर जिंदा बैठते हैं और रोज आप अपने मुह में डाल के क्या खतरना काम कर रहे हो बंद करो अच्छा नहीं है और एक बात बता हूँ यह जो टूथ पेस्ट है ना टूथ पेस्ट जिसको आप घिसते हो इसमें जहाग बहुत बनता है मालूम है जहाग तो वाशिंग पाउडर में भी बनता है कभी-कभी मैं लोगों से कहता हूँ आप कॉल्गेट क्यों करते हैं तो कहते हैं इसमें जहाग बहुत बनता है तो जहाग तो शेविंग क्रीम में भी बनता है शेविंग क्रीम क्यों नहीं रखड़ते हैं अब मैं असली बात बताता हूँ जिस वस्तू से शेविंग क्रीम में और वाशिंग पाउडर में जाग बनता है वही वस्तू टूथपेस्ट में मिलाई जाती है उसको कहते हैं सोडियम लॉरेल सल्फेट और ये ऐसा खतरना केमिकल है जो कैंसर कर देता है अब मैं आपको एक सच्चा ही बताता हूँ अमेरिका देश में यूरोब के देशों में टूथपेस्ट जब बजार में बेचा जाता है तो उस पर चेतावनी लिखी रहती है और उसमें कहा जाता है सावधान टूथपेस्ट करने से कैंसर होता है अंगरेजी में लिखते हैं it is cancerous carcinogenic और अमेरिका यूरोब के टूथपे चोटे बच्चे को ये टूथ पेस्ट कभी मत कराना क्योंकि बच्चे उसे चाट लेते हैं वो कैंसर से मर सकते हैं फिर अमेरिका और यूरोप के टूथ पेस्ट पेस्ट पे लिखते हैं मनें गलती से पेस्ट अगर कर लिया बच्चे ने तो हॉस्पिटल लेके जाना उसको जहर है क्या जहर है उसमें एक केमिकल जिसका नाम है सोडियम लॉरेल सल्फेट ये केमिकल एक बूंद अगर आपकी जीप पर गिरा दे हैं तो जीप पर ही कैंसर हो जाता है मत करो आप ये बेकार है तो दात कैसे साफ करें दातून से दातून है ना पिपरिया में तो बहुत है मैं अभी रास्ते में आया इतने नीम के पेड़ हैं कि दातून ही दातून है यहां तो आपको तो कोई कमी नहीं तो दातून करो दातून ना मिले तो दंतमंजन करो दंतमंजन भी फोकट वाला करो, खर्चानी करना, फोकट वाला दंतमंजन, घर में रसोई है, वहां पे हल्दी है, ले लो थोड़ी सी हल्दी, और सर्सों का तेल है, वो भी डाल दो उसमें, और थोड़ा सा नमक, तीनों को मिलाओ, दात पे गिसो, सबसे अच्छा दंतमंजन और एक दूसरा बताता हूँ, गाय है, उसका गोबर है, गोबर को जला दो, कैसे जलेगा, पहले सुखाओ उसको, छोटे कंडे बनाओ, फिर जला दो, तो राक निकलेगी, उस राक में थोड़ा नमक मिलाओ, थोड़ी फिटकरी मिलाओ, और उसको दात पर गिसो, उससे जन दुनिया में नहीं, और एक तरीका बताता हूँ, नीबू है ना नीबू, हम सबजी में निचोड़ते हैं, अब छिलका बच गया, इसको फेकना नहीं, छिलके को उलट दो, अंदर का हिस्सा बाहर निकाल दो, उस पे नमक रिकड़के ऐसे से दांतों पे गिसो, दांत एक दम साफ, और एक दो बात बताता हूँ, जिनके दांत पीले हो गए, आम का पेड़ देखा, उसका पत्ता तोड़ लो, आम के पेड़ के पत्ते को चबाओ थोड़ी दे, चबाने के बाद वो चटनी जैसा होगा, लुकदी बनेगी, उसको दांतों पे रगड़ दो, दा एक दम किट किट करने लगते हैं, एक दम साफ, यह सब फोकट का इलाज है, है कि नहीं? और नहीं तो कोई खरीदना है, तो दंतमंजन खरीद लो, बजार में बहुत मिलते हैं, लाल दंतमंजन, काला दंतमंजन, विको बज़दनती, अब तो स्वामी जी का भी दंतमंजन आता है दिव्योग दंतमंजन वो ही ले लो आप वो लेगे तो आपका पैसा कम से कम स्वामी जी के ट्रस्ट में जाएगा उसी से हम यह सब काम कर रहे हैं तो यह तो दातुन करो नहीं तो दंतमंजन टूथपेस्ट बंद टूथब्रश बंद अब एक जानकारी और देता हू वहां गाय बेल भैस को काटते हैं उनका मास बजार में विखता है उन जानवरों की हड्डियों को टूथपेस्ट बनाने वाली कंपनियां खरीदते हैं हड्डियों को दूप में सुखाते हैं बोन क्रेशर में डालकर पाउडर बनाते हैं फिर उसी से पेस्ट बनता है फिर इसा वेरे हड्डियों का चूरा मुह में लगाते हैं अभी कैसे प्रसंद होंगे भगवान बताओ बंद कर दो ये सब अच्छा नहीं ठीक है तो बहुत पैसा देश का बचेगा मैंने एक दिन हिसाब निकाला कि पेस्ट बंद कर दें ब्रश बंद कर दें जो पैसे बचेंग चाईगा इस देश对 आपक अभी बंबव करड सबरेमुज में धातव बिकता है एक रुपय का दो दो रुपय का तीन यह बंबव में हो सकता तो फिपरिया में भी हो सकता है अब बस करना ये पड़ेगा कि दातुन करनी है तो नीम का पेड़ लगाओ बबूल का पेड़ लगाओ दातुन तभी मिलेगी ना तो पेड़ भी लगाओ हर साल कम से कम एक हैं आपका जनम दिन आता है ना उस दिन एक पेड़ लगाओ हम जनम दिन मनाते हैं आज कल कैसे केक खरीद लाते हैं फिर मुम्बत्ती लाते हैं फिर केक के चारतरफ लगाते हैं फिर दियासलाई से जलाते हैं फिर उसी को फूक मार मार के बुझाते हैं क्या मूर्ख लोग है उसको बुझाना था तो जलाया क्यों? हमारे घर में जलता हुआ दीपक तब बुझाते हैं जब किसी की मौत होती है तो जनम दिन हुआ के मरण दिन? तो मत मनाओ तो कैसे मनाएं जनम दिन? एक पेड़ लगाओ उस दिन और मैं तो यह कहूँगा जितने जनम दिन हो गए न उतने पेड़ लगाओ मान लीजे 14 साल पूरे हो गए तो 14 पेड़ लगाओ कहां लगाएंगे? घर के सामने लगाओ घर में जगए नहीं तो पडोसी के घर में लगाओ दोस्ती हो जाएगी और पेड़ तो रहेगा जिन्दगी भर आप तो चले जाओगे नीम का पेड़ अगर लगाया तो 500 साल जिन्दा रहता है आप तो 100 साल में ही मर जाओगे वो पेड़ तो 500 साल रहेगा और एक पेड़ आपने लगा दिया हजारों रुपई की ऑक्सिजन देता ओक्सिजन यह हमें चाहिए वो पेड़ से ही आती है तो हर दिन हर जनम दिन पर पेड़ लगाए ऐसे जनम दिन मनाए